सर्वप्रथम तो मेरे प्रिय दोस्तों और प्रिय विद्यार्थियों को प्यार भरा नमस्कार। जो मेरा यह वीडियो देख रहा है उसका मैं हार्दिक स्वागत करता हूं। जैसे कि दोस्तों हम बात कर रहे थे भारत के इतिहास की। हमने अपने पिछले वीडियो में देखा था मगध राज्य का उत्कर्ष, जहां पर हमने बात की थी हर्यक वंश की, शिशु नाग वंश की और नंद वंश की। उसके बाद में मगध राज्य में जो चौथा वंश आता है, जो शासन करता है, वह है मौर्य वंश। मौर्य वंश या मौर्य साम्राज्य, जो कि इतिहास का मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, महत्वपूर्ण टॉपिक है, जिसके ऊपर आज हम विस्तार से चर्चा करेंगे। सर्वप्रथम तो दोस्तों उन विद्यार्थियों को कहना चाहूँगा, उनसे क्षमा याचना या सॉरी मांगता हूँ कि मैं यह टॉपिक आपको बोर्ड पे नहीं पढ़ा पा रहा हूँ। हालांकि मैंने कहा था कि मैं बोर्ड पे पढ़ाना भी शुरू करूँगा, लेकिन लॉकडाउन की अवधि बढ़ने के कारण मैं यह टॉपिक आपको बोर्ड पे नहीं पढ़ा पा रहा हूं, जबकि अपने नोट्सों के माध्यम से ही आप तक पहुंचा रहा हूं, जो कि इस वीडियो में मौर्य वंश की स्थापना और चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में विस्तार से पढ़ेंगे। वीडियो थोड़ा लंबा जरूर होगा, बड़ा जरूर होगा दोस्तों, इसलिए अंत तक मेरे साथ बने रहिए, क्योंकि इस वीडियो में मैं मौर्य वंश, मौर्य साम्राज्य के कुछ महत्वपूर्ण तथ्य, महत्वपूर्ण रोचक जानकारी आपके साथ साझा करूंगा। तो कहने का मतलब है मौर्य वंश का भाग वन, पार्ट फर्स्ट जो हम देखेंगे आज कि मौर्य वंश की स्थापना कैसे हुई, चंद्रगुप्त मौर्य किस तरीके से मौर्य वंश की नींव रखता है, अखिल मौर्य साम्राज्य की स्थापना करता है। चलो तो दोस्तों करते हैं शुरुआत मौर्य वंश की स्थापना से। मौर्य वंश की स्थापना माना जाता है कि, कहा जाता है कि, क्योंकि प्राचीन इतिहास के कुछ स्रोत ही हमें बता सकते हैं इनके बारे में, क्योंकि यह बात है ईसा पूर्व पहले की, ईसा पूर्व पहले की बात है। तो कहने का मतलब माना जाता है कि चंद्रगुप्त मौर्य ने अपनी 25 वर्ष की आयु में अपने गुरु चाणक्य या कौटिल्य की सहायता से नंद वंश के अंतिम शासक घनानंद, जो कि मगध का शासक था, को पराजित कर मौर्य वंश या मौर्य साम्राज्य की स्थापना की। लगभग 323 या 322 ईसा पूर्व बीसी।
जो कि कुछ इतिहासकार 323 बताते हैं, कुछ इतिहासकार स्रोत है वो 322 बताते हैं। दोनों ही सही है मेरे दोस्तों, इसलिए ये ज़रूर ध्यान में रखना। बहुत बढ़िया क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है कि मौर्य साम्राज्य या मौर्य वंश की स्थापना कब, कहाँ और किसने की? तो मगध में की, चंद्रगुप्त मौर्य ने की, घनानंद की हत्या कर या उसे पराजित कर। घनानंद कौन से वंश का शासक था? नंद वंश का शासक था। जैसे कि राजस्थान के दसवीं बोर्ड की जो पाठ्य पुस्तक है उसके स्रोत मानते हुए इसकी जानकारी दी गई है कि 326 ईसा पूर्व के लगभग मगध के राज सिंहासन पर नंद वंश का एक विलासी राजा हुआ था घनानंद। वो उस समय सिंहासनारूढ़ था, कहने का मतलब सिंहासन पे था, राज कर रहा था। इस समय पश्चिमोत्तर भारत सिकंदर के आक्रमण से भी ग्रसित था। प्रजा अपने राजा के अत्याचारों से भी पीड़ित थी। घनानंद कोई बढ़िया शासक नहीं था। ऐसे कर भार के कारण, कर भार के कारण राज्य के अत्याचारों से ये मानो लोग है वो असंतुष्ट थे, जनता उनसे असंतुष्ट थी। इस परिस्थितियों में मगध को एक ऐसे व्यक्ति की आवश्यकता थी जो विदेशी आक्रमण से उत्पन्न संकट को दूर करे और उसे एक सूत्र में बांधकर चक्रवर्ती सम्राट के आदर्श को चरितार्थ करे, पूरे भारत को एक कर सके, ऐसे सम्राट की उस समय जरूरत थी। शीघ्र ही भारत के राजनीतिक नभमंडल पर कौटिल्य का शिष्य चंद्रगुप्त प्रकट हुआ तथा एक नवीन राजवंश मौर्य वंश की स्थापना की। तो कहा जाता है इस प्रकार से मौर्य वंश की स्थापना हुई थी। वैसे कहा जाता है कि कौटिल्य चाणक्य, जिसका वास्तविक या बचपन का नाम विष्णु गुप्त था, उसकी बात भी थोड़ी सी मैं यहाँ पर बता देता हूँ मेरे दोस्तों आपको। जो कि चाणक्य, जो कि इसके पिता का नाम चाणक्य था इसलिए चाणक्य कहते हैं, जो कि कौटिल्य, जो कि कुटिल ब्राह्मण वंश में इसका जन्म हुआ था तब इसे कौटिल्य कहते हैं। वैसे इसका वास्तविक नाम है वो विष्णु गुप्त था, जो कि कुरूप लेकिन सच्चा ब्राह्मण था, जो कि तक्षशिला का शिक्षक या आचार्य था। उस समय मगध में नंद वंश का जो शासक घनानंद था, जो अंतिम शासक था नंद वंश का, कहा जाता है कि कौटिल्य और घनानंद की नहीं बनती थी। क्यों? क्योंकि घनानंद ने कौटिल्य को अपमानित किया था अपने दरबार में, अपने दरबार में अपमानित किया था, जिसके कारण कहा जाता है कि एक बार घनानंद के प्रधानमंत्री ने उसे निमंत्रण पे बुलाया, प्रतिभोज पे, और कहा जाता है कि उस समय कौटिल्य को बड़े सिंहासन पर बिठा दिया गया और उस समय घनानंद जैसे ही दरबार में पहुंचे तो कौटिल्य की तरफ देख करके और कहा कि इस चांडाल को किसने बुलाया यहाँ पर, किसने बुलाया यहाँ पर। ये बात सुन करके कौटिल्य जो कि आचार्य शिक्षक था, उसको गुस्सा आया, सिंहासन पर खड़ा होकर के, सिंहासन से खड़ा होकर के दरबार में बीच में उपस्थित होकर के कहा कि घनानंद, तेरे नंद वंश को जब तक समाप्त नहीं कर दूंगा मैं अपनी शिखा नहीं बांधूंगा। इस प्रतिज्ञा के साथ कौटिल्य नंद वंश ये मानो घनानंद के दरबार को छोड़ करके आ जाता है। और ये प्रतिज्ञा तो कर ली कौटिल्य ने, लेकिन इसे पूरी कैसे करे, इसलिए वह घूमते घूमते कहा जाता है कि चंद्रगुप्त मौर्य से उसकी मुलाकात होती है। उस समय चंद्रगुप्त मौर्य राजकुलम खेल खेल रहा था, कहने का लाभ राज दरबार बना रखा था, खुद राजा बना और जो छोटे बच्चे थे उसके साथ वाले उनको प्रजा के रूप में आगे बिठा रखा था। तब कौटिल्य ने देखा कि चंद्रगुप्त मौर्य जो बालक है वो बहुत ही तेजस्वी वैभव वाला नजर आ रहा था। तब कहते कि उसको अपने साथ तक्षशिला ले गया, उसे शिक्षा दीक्षा दी और उसे इतना निपुण बना दिया कि वह मगध पर आक्रमण कर सके। और इसी प्रकार कहा जाता है कि चंद्रगुप्त मौर्य ने 25 वर्ष की आयु में अपने गुरु चाणक्य कौटिल्य की सहायता से नंद वंश के अंतिम शासक घनानंद की हत्या कर दी और उसे पराजित कर दिया और मौर्य वंश की स्थापना की। दोस्तों, ये छोटी सी रोचक जानकारी है जो मैं आपके साथ साझा कर रहा हूं। वैसे अगर मैं बोर्ड पे बताता तो ये मानो आपको अच्छी तरीके से, बढ़िया रोचक तरीके से आपके समझ में आती, लेकिन सॉरी दोस्तों, मैं नोट्स के माध्यम से ही आप तक पहुंचा रहा हूं। उसके बाद में देखो, इस वंश के निम्न क्रम से शासक हुए। कहने मौर्य वंश के कौन कौन शासक हुए, वैसे तो हमें महत्वपूर्ण शासकों के बारे में ही पढ़ना है। जैसे कि प्रथम शासक था चंद्रगुप्त मौर्य, उसके बाद उसका बेटा बिंदुसार, उसके बाद उसका बेटा चक्रवर्ती सम्राट महान अशोक।
ये अति महत्वपूर्ण है। फिर उसके बाद में कुणाल, कुछ इतिहासकार साहित्य कुणाल को अशोक का उत्तराधिकारी बताते हैं, तो कुछ साहित्य या इतिहासकार संप्रति को अशोक का उत्तराधिकारी बताते हैं। इसके बारे में विद्वानों में, साहित्यकारों में, साहित्य ग्रंथों में मतभेद है। उसके बाद में दशरथ, उसके बाद में शालिसुक, उसके बाद में देववर्मन, उसके बाद में शतधन्वन और उसके बाद में बृहद्रथ, जो कि अंतिम शासक था मौर्य वंश का। ये अति महत्वपूर्ण जानकारी और महत्वपूर्ण क्वेश्चन निकल सकता है मेरे प्यारे दोस्तों, जो कि मौर्य वंश का अंतिम शासक कौन था, तो याद रखना है बृहद्रथ था। कहा जाता है कि बृहद्रथ का सेनापति था पुष्यमित्र शुंग, जिसने बृहद्रथ जो कोई योग्य शासक नहीं था उसकी हत्या कर दी और मौर्य वंश का अंत कर शुंग वंश की स्थापना की। तो इस प्रकार बृहद्रथ मौर्य वंश, मौर्य साम्राज्य का अंतिम शासक था। तो कहने का मतलब चंद्रगुप्त मौर्य का नाम ध्यान में रखना है, उसका पुत्र बिंदुसार ये भी हमें ध्यान में रखना है। उसके बाद में महान सम्राट अशोक के बारे में भी ध्यान में रखना है। उसके बाद में बृहद्रथ अंतिम, कहने का लव इन शासकों के क्रम की कड़ी भी हमें ध्यान में रखनी है, जो कि चंद्रगुप्त, बिंदुसार और अशोक के बारे में हम विस्तार से पढ़ेंगे, विस्तार से पढ़ेंगे। तो सर्वप्रथम देखते हैं चंद्रगुप्त मौर्य, पहला ही जो इसका संस्थापक माना जाता है चंद्रगुप्त मौर्य। 322, कई बुकों में इतिहासकार 323 भी बताते हैं, वो भी सही है। 322 ईसा पूर्व से लेकर दो सौ अट्ठानवे ईसा पूर्व तक इसने मगध के ऊपर शासन किया, ये मानो कि भारत के ऊपर राज किया। तो आज हम बात करते हैं चंद्रगुप्त मौर्य की, जो कि भारतीय इतिहास के अंदर हम पढ़ रहे हैं मौर्य वंश या मौर्य साम्राज्य, अति महत्वपूर्ण मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक, जो कि हम बात कर रहे हैं चंद्रगुप्त मौर्य की। चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में हम विस्तार से देखेंगे, कौन था, क्या जाति वर्ण था, इसके बारे में मतभेद, उसके बाद में किस तरीके से उसने मगध के ऊपर शासन किया, कहाँ कहाँ विजय प्राप्त की, इन सभी के बारे में हम पढ़ेंगे आज इस टॉपिक के अंदर। चंद्रगुप्त मौर्य मौर्य वंश का संस्थापक था। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन निकलता है सर्वप्रथम कि मौर्य वंश का संस्थापक कौन था? चंद्रगुप्त मौर्य था मौर्य वंश का संस्थापक।
उसके बाद में इसे भारत का प्रथम ऐतिहासिक सम्राट और भारत का मुक्तिदाता माना जाता है या कहा जाता है। भारत का प्रथम ऐतिहासिक सम्राट और भारत का मुक्तिदाता किसे कहा जाता है, किसे माना जाता है? तो याद रखना मेरे प्यारे दोस्तों, चंद्रगुप्त मौर्य को। इसका शासनकाल 322 ईसा पूर्व से दो सौ अट्ठानवे ईसा पूर्व माना जाता है। यह भारत का प्रथम शासक था जिसने अपनी राजनीतिक सीमाएं तय की थी, अपनी राजनीतिक सीमाएं तय की थी। कहने का मतलब चारों दिशाओं में, और इसका साम्राज्य फैल गया था, साम्राज्य फैल गया था। ऐसा माना जाता है कि चंद्रगुप्त मौर्य का साम्राज्य उत्तर पश्चिम में ईरान, फारस से लेकर पूर्व में बंगाल तक, उत्तर में कश्मीर से लेकर दक्षिण में दक्षिण में उत्तरी कर्नाटक, मैसूर तक फैला हुआ था। तो कहना राजनीतिक सीमाएं तय करने वाला यही पहला शासक था। भारतीय इतिहास का क्रमबद्ध वर्णन सर्वप्रथम मौर्य काल से ही मिलता है। ये भी ध्यान में रखना है कि भारतीय इतिहास का क्रमबद्ध वर्णन क्रमबद्ध वर्णन सर्वप्रथम मौर्य काल से ही मिलता है, ऐसा माना जाता है। उसी प्रकार विदेशी इतिहासकारों ने इसको अलग-अलग नामों से पुकारा है, जैसे कि स्ट्रेबो, स्ट्रेबो और जस्टिन ने इसे सेंट्राकोटस, सेंट्राकोटस का है। वहीं प्लूटार्क ने इसे एंड्रोकोटस, एंड्रोकोटस का है। वहीं फिला फिलार्क्स ने इसे सेंट्रोकोटस कहा है। विदेशी इतिहासकारों ने इसे अलग-अलग नामों से जाना है, अलग-अलग नामों से पुकारा है। कहा जाता है कि सर्वप्रथम विलियम जोन्स ने ही सेंट्रोकोटस की पहचान चंद्रगुप्त मौर्य से की है। सर्वप्रथम किसने की थी? विलियम जोन्स ने की थी। अलग-अलग इतिहासकार अलग-अलग बताते हैं। चंद्रगुप्त मौर्य के जन्म तथा जाति या वर्ण को लेकर इतिहासकारों में मतभेद है। कहने का मतलब जो साहित्यिक स्रोत है वो अलग-अलग बताते हैं, मतभेद है, कोई एक राय नहीं है, एक मत नहीं है। लेकिन देखा जाता है कि अधिकांश विद्वान या अधिकांश साहित्य निष्कर्षतः क्षेत्रीय कुल का मानते हैं। ये जरूर ध्यान में रखना। अगर निष्कर्ष निकाला जाता है तो कहा जाता है कि चंद्रगुप्त मौर्य क्षत्रिय था। जैसे कि ब्राह्मण साहित्य में पुराणों में, ब्राह्मण साहित्य पुराणों में इसे शूद्र, शूद्र बौद्ध साहित्य, जैन साहित्य और कौटिल्य का अर्थशास्त्र इसे क्षत्रिय मानते हैं। क्या मानते हैं? क्षत्रिय मानते हैं। वहीं बहुत ही महत्वपूर्ण है विशाख दत्त की रचना, विशाख दत्त की कृति रचना मुद्रा राक्षसम, मुद्रा राक्षसम में इसे वर्षल, क्या कहा है? वर्षल निम्न कुल का बताया गया है। तो बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन निकलता है कि चंद्रगुप्त मौर्य को वर्षल किस में बताया या कहा गया है, तो मुद्रा राक्षस में कहा गया है। और यह रचना किसकी है? विशाख दत्त की रचना है। विशाख दत्त की रचना मानी जाती है, क्योंकि मौर्य वंश का जो इतिहास है, मौर्य साम्राज्य का जो इतिहास है, उसके कई स्रोत माने जाते हैं, जैसे कि ब्राह्मण साहित्य में पुराण, कौटिल्य का अर्थशास्त्र, विशाख दत्त का मुद्रा राक्षस और सोमदेव का कथा सरित सागर, क्षेमेंद्र का वृहत थामंजरी और पतंजलि का महाभाष्य, ये सभी मौर्य वंश या साम्राज्य की ऐतिहासिक जानकारी के स्रोत माने जाते हैं। इसके अलावा बौद्ध ग्रंथों में दीपवंश, महावंश टीका, महाबोधि वंश, देवावदान आदि महत्वपूर्ण ग्रंथ है, जिससे हमें मौर्य साम्राज्य के विषय में महत्वपूर्ण जानकारी मिलती है। इसी प्रकार जैन ग्रंथों में भी प्रमुख स्रोत हैं, ग्रंथ हैं जो हमें मौर्य साम्राज्य के बारे में बताते हैं, जैसे कि भद्रबाहु का कल्पसूत्र एवं हेमचंद सूरी का परिशिष्ट परवन। ये ऐसे ग्रंथ हैं जो हमें मौर्य साम्राज्य चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में बताते हैं। ये ऐतिहासिक स्रोत है। इसके अलावा विदेशी विवरण भी मिलता है, विदेशी विवरण भी मिलता है, जैसे कि मेगास्थनीज की इंडिका, मेगास्थनीज की इंडिका और कौटिल्य का अर्थशास्त्र, ये दो बहुत ही महत्वपूर्ण ग्रंथ है जिससे हमें मौर्य साम्राज्य की जानकारी होती है। उसके बाद में देखो दोस्तों, चंद्रगुप्त मौर्य ने व्यापक विजय अभियान करके प्रथम अखिल भारतीय, प्रथम अखिल भारतीय साम्राज्य की स्थापना की थी, जो कि मैंने बताया ना कि उत्तर से ये मानो दक्षिण, पूर्व से पश्चिम तक अपने साम्राज्य का किस तरीके से विस्तार किया। ये भी ध्यान रखना दोस्तों कि चंद्रगुप्त मौर्य ने अपना प्रधानमंत्री किसे बनाया था? अपने गुरु कौटिल्य। चाणक्य, वास्तविक बचपन का नाम विष्णुगुप्त जिसका है, उसको बनाया था अपना प्रधानमंत्री, अपना प्रधानमंत्री। बहुत बढ़िया क्वेश्चन निकल सकता है कि कौटिल्य किस पद पे था चंद्रगुप्त मौर्य के समय, तो याद रखना है मेरे दोस्तों, प्रधानमंत्री पद पे था।
इसके विशाल साम्राज्य में काबुल, हेरात, कंधार, बलूचिस्तान, पंजाब, बिहार, गंगा यमुना का मैदान, बंगाल, गुजरात, विंध्य, कश्मीर आदि थे इसके साम्राज्य में। कहने का मतलब बहुत बड़ा साम्राज्य था इसका, ऐसा माना जाता है। जैसे कि यूनानी लेखक प्लूटार्क के अनुसार या जस्टिन दोनों ने ही कहा है कि चंद्रगुप्त मौर्य ने छह लाख की सेना लेकर संपूर्ण भारत को रौंद डाला और उस पर अधिकार कर लिया, ऐसा यूनानी लेखक प्लूटार्क और जस्टिन कहते हैं। तो कहना बहुत बड़ा साम्राज्य था चंद्रगुप्त मौर्य का। जबकि तमिल ग्रंथ अहनानूर, अहनानूर और बहुत बढ़िया रोचक बात है, ध्यान रखना, मुरनानूर, मुरनानूर से विदित होता है कि चंद्रगुप्त मौर्य ने दक्षिण भारत पर भी आक्रमण किया था। कहने का मतलब दक्षिण भारत में भी अपने साम्राज्य का विस्तार किया था। उसके बाद में देखो बहुत ही महत्वपूर्ण, जो बार-बार कंपटीशनों में ये क्वेश्चन पूछा भी जाता है, 305 ईसा पूर्व, बहुत ही महत्वपूर्ण ये मानो सन है। 305 ईसा पूर्व में चंद्रगुप्त मौर्य ने यूनानी शासक सेलुकस निकेटर, जो कि सिकंदर का सेनापति था और उस समय यूनान का शासक था, को पराजित किया चंद्रगुप्त मौर्य ने और उसके साथ संधि भी की, जिस संधि में चंद्रगुप्त मौर्य ने सेलुकस को 500 हाथी भेंट किए थे। कितने? 500 हाथी भेंट किए थे और बदले में सेलुकस ने निम्न क्षेत्र चंद्रगुप्त मौर्य को दिए, जिसमें हेरात जिसे एरिया भी कहा जाता है, कांधार जिसे अराकोसिया, अराकोसिया कहा जाता है, काबुल जिसे जेड्रोसिया एवं पेरोपेनिसेडाइन भी कहा जाता है और मकरान तट, ये क्षेत्र चंद्रगुप्त मौर्य को दिए। किसने? सेलुकस ने दिए। किसने दिए? सेलुकस ने दिए। तो बहुत ही महत्वपूर्ण है 305 यूनानी शासक सेलुकस निकेटर, सेलुकस निकेटर जो कौन था? सिकंदर का सेनापति था। सेलुकस ने अपनी पुत्री हेलेना का विवाह, अपनी पुत्री हेलेना का विवाह चंद्रगुप्त मौर्य से करवा दिया, जो कि भारत का पहला अंतर्राष्ट्रीय विवाह माना जाता है चंद्रगुप्त मौर्य और हेलेना का। चंद्रगुप्त मौर्य और हेलेना का ये मानो जो विवाह है वो भारत का पहला अंतर्राष्ट्रीय विवाह माना जाता है। उसके बाद में देखोगे और सेलुकस ने अपना एक राजदूत, अपना एक राजदूत जिसका नाम था मेगास्थनीज, बहुत ही महत्वपूर्ण, very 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 most important है, मेगास्थनीज को चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में भेज दिया राजदूत बना करके, जो कि माना जाता है यह कौन, मेगास्थनीज, मेगास्थनीज, जो कि यह भारत का इतिहास लिखने वाला पहला विदेशी इतिहासकार होगा। पहला विदेशी इतिहासकार यही माना जाता है जिसने भारत का इतिहास लिखा और एक बहुत ही महत्वपूर्ण पुस्तक लिखी जिसका नाम था इंडिका। क्या नाम था? इंडिका पुस्तक में इसने भारत का इतिहास लिखा, मौर्य वंश की राजनीतिक, सामाजिक, प्रशासनिक, धार्मिक स्थितियों के बारे में लिखा गया इंडिका पुस्तक, जो कि जिसकी जानकारी बहुत कम मिलती है इस पुस्तक की वर्तमान में। चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में ही, ये भी अति महत्वपूर्ण जानकारी है मेरे प्यारे दोस्तों, चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में ही उसके गवर्नर कहाँ का, सौराष्ट्र का जो गवर्नर था पुष्यगुप्त वैश्य ने गिरनार नामक पर्वत, कहाँ, सौराष्ट्र, गिरनार नामक पर्वत पर सुदर्शन, सुदर्शन नामक झील का निर्माण करवाया चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में। और किसने करवाया? पुष्यगुप्त वैश्य ने करवाया। कहाँ? गिरनार नामक पर्वत सौराष्ट्र में, जो कि आगे चलकर तीन शासकों अलग-अलग वंश के होंगे, जो कि अशोक मौर्य वंश का, रुद्रदामन सातवाहन वंश का और वहीं स्कंदगुप्त गुप्त वंश का जो शासक होंगे, उनके द्वारा इस झील का जीर्णोद्धार, मरम्मत, देखरेख, जीर्णोद्धार भी करवाया गया था। ये भी महत्वपूर्ण है जो आगे हम विस्तार से पढ़ेंगे। जैन लेखों के अनुसार चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल के अंत में मगध में माना जाता है कि 12 वर्षों का भीषण अकाल पड़ा था तथा यह अपने पुत्र बिंदुसार को सिंहासन देकर, कल अपने बेटे को राजपाट देकर के, कौन? बिंदुसार जो उसका बेटा था, उसको चंद्रगुप्त मौर्य अपना साम्राज्य, अपना सिंहासन देकर के जैन मुनि भद्रबाहु से जो उसने जैन धर्म की दीक्षा ली थी, दीक्षा ली थी, उसके साथ दक्षिण भारत के, दक्षिण भारत के स्वर्ण वेलगोला, जो कहाँ पे, मैसूर, वर्तमान कर्नाटक, स्वर्ण वेला गोल जाकर उपवास करके अपना शरीर त्याग दिया। कब? दो सौ अट्ठानवे ईसा पूर्व, दो सौ अट्ठानवे ईसा पूर्व बीसी, जो कि कहा जाता है कि चंद्रगिरी पर्वत पर एक गुफा के अंदर सुलेखना पद्धति के द्वारा, जो जैन धर्म में मानी जाती है, सब कुछ छोड़ करके एक स्थान पर बैठ जाना, खाना पीना सब कुछ छोड़ करके अपने प्राण त्याग देना, उसे कहा जाता है सुलेखना पद्धति। तो याद रखना, चंद्रगुप्त मौर्य ने सुलेखना पद्धति के द्वारा अपने प्राण त्यागे थे। तो ये देखा हमने चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में। अगले वीडियो में हम बात करेंगे चंद्रगुप्त मौर्य के उत्तराधिकारी, उसका बेटा बिंदुसार, जो मौर्य वंश का, मौर्य साम्राज्य का अगला शासक बना। उसके बाद आएगा महान सम्राट अशोक। तो आज हमने बात की चंद्रगुप्त मौर्य की। दोस्तों, इस जानकारी को जरूर नोट कर लेना, क्योंकि जहां तक मेरा विश्वास है कि इतनी जानकारी आपको किसी एक बुक या गाइड में नहीं मिलेगी, ये मेरा विश्वास है, क्योंकि मैंने कई बुकों से संग्रह करके और ये नोट्स बनाए जो आप तक पहुंचा रहा हूं। हाँ, हो सकता है किसी बुक में या गाइड में इससे ज़्यादा या कम जानकारी हो सकती है, लेकिन इतनी जानकारी नहीं होगी एक बुक के अंदर, एक बुक के अंदर। तो इसे अपने नोट्सों में ज़रूर उतार लेना या लिख लेना। कहने का मतलब आज हमने बात की मौर्य वंश की, मौर्य वंश की स्थापना कैसे हुई, उसके बाद में प्रथम शासक जो उसका संस्थापक भी माना जाता है और प्रथम प्रतापी शासक भी माना जाता है, चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में हमने विस्तार से देखा। मेरे प्यारे दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक खुश रहिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। इसी के साथ जिन्होंने मेरे इस वीडियो को देखा है उनको नमस्कार और इसी के साथ धन्यवाद मेरे प्यारे दोस्तों।